हमारे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबाइए और यहाँ पर ऑल कीजिए। दोस्तों यहाँ पर uco bank में जो अकाउंट ओपन किया था, यहाँ पर उसका डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड मेरे हाथ में आ चुका है। ये आपको अकाउंट ओपनिंग के समय में आपको तुरंत मिल जाता है। यहाँ पर बाय पोस्ट इंतज़ार नहीं करना है, आपको हाथों हाथ ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इसका हम आप इसके जब तक आपके पास ये नहीं रहेगा, आपका डेबिट कार्ड नहीं रहेगा uco bank का, तब तक आप मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट नहीं कर सकते हैं। तो चलिए आपको हम यहाँ पूरा प्रोसेस बताते हैं कि कैसे हम मोबाइल बैंकिंग को registration करते हैं, एक्टिवेट करते हैं। हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के एक और फ्रेश वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। मेरा नाम अमित है और आप देख रहे हैं Advice Express. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि uco bank का मोबाइल बैंकिंग को कैसे घर बैठे एक्टिवेट करते हैं। uco bank का मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने के लिए आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद से इसे एक्टिवेट कर सकते हैं, शुरू कर सकते हैं। uco bank में इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि uco bank में घर बैठे अकाउंट कैसे ओपन करते हैं। यदि वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर में आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन मैंने लिंक दे दिया है, आप वहां से भी देख सकते हैं कि हम uco bank में घर बैठे अकाउंट ओपन कैसे करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं पूरा विस्तार से बताने वाला हूं कि uco bank का मोबाइल बैंकिंग को कैसे हम एक्टिवेट करते हैं, मोबाइल बैंकिंग को कैसे शुरू करते हैं। मोबाइल जब आप uco bank में अकाउंट आपका ओपन हो जाएगा तो आपको तुरंत यहाँ पर डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड देखने को मिलता है, तुरंत देता है आपको हाथों हाथ यहाँ पर। तो आज की इस वीडियो में चलिए हम uco bank का मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करना सिखाते हैं आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए। साथ ही हमारे वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। यहाँ पर क्या करना होगा, पहले आपको गूगल प्ले स्टोर खोल लेना होगा और यहाँ पर सर्च कर लेना होगा आपको uco bank. जैसे ही सर्च करेंगे आप uco bank, आपको यहाँ पर ऊपर में आ जाएगा UCO banking plus, UCO M banking plus. आपको इसे ही इंस्टॉल करना है। चूँकि हमने इंस्टॉल कर लिया यहाँ से, तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसे ओपन करेंगे। अब यहाँ से ओपन करने पर आपको कुछ यहाँ पर परमिशन देना होगा, यहाँ पर अलाउ करिए। अब यहाँ पर आपको परमिशन देने के बाद यहाँ पर अलाउ होगा, यहाँ फिर से अलाउ कर दीजिए। अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या होगा। अब यहाँ से ओपन करने पर आपको यहाँ पर रजिस्टर का ऑप्शन मिलता है। ध्यान रहे कि यहाँ पर आपने जो मोबाइल नंबर बैंक में दिया है वह नंबर आपके मोबाइल में लगा होना चाहिए, सिम आपके मोबाइल में लगा होना चाहिए और उस नंबर से एक एसएमएस सेंड होगा। तो ध्यान रहे कि एसएमएस सेंड करने के लिए आपके पास पर्याप्त बैलेंस होना चाहिए। आजकल जितने भी रिचार्ज होते हैं फ्री वाले, सभी में SMS send करने के लिए बैलेंस रहता है। साथ ही यहाँ पर ध्यान रहे कि आपका सिम 1 और सिम 2 है, तो जो नंबर आपने इसमें लगाया है उसको सिम 1 में या सिम 2 में सेलेक्ट करके करना होगा मैसेज सेंड। जैसे कि यहाँ पर हमारे केस में यहाँ पर सिम 1 में सेट है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर रजिस्टर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आ जाएगा क्लिक है टू प्रोसीड, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैसेज सेंड करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पर आपको मैसेज एक सेंड करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो नंबर आपने बैंक में दिया है वह नंबर आपके मोबाइल में लगा हुआ होना चाहिए, साथ ही आपका सिम 1 में है या सिम 2 में, यहाँ पर सेलेक्ट करके मैसेज सेंड करना होगा। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लिए हैं, सिम 1 में मेरे केस में है, यहाँ पे सेंड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ये मैसेज सेंड होगा। देखिए अब आपका मोबाइल को यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे मोबाइल नंबर आ गया है। अब यहाँ पे OTP भी आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लेता है। देखिए यहाँ पर मैसेज भी आपके मोबाइल पर आ जाएगा। यहाँ पर OTP automatic यहाँ पर ये रीड कर लेता है। यहाँ पे अकाउंट नंबर आपको टाइप करना होगा। अब यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर uco bank का यहाँ पे डालना होगा। अब यहाँ पर अकाउंट नंबर हमने टाइप कर दिया है। अब नीचे में आपको क्या टाइप करना है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे आपको लास्ट ट्रांजेक्शन यानी कि आपने इसमें अकाउंट में जितने रुपए लास्ट में डाला है या फिर आप निकाला है यहाँ पे टाइप करना होगा। यदि आपने अकाउंट नया नया ओपन किया और इसमें अभी तक पैसे नहीं डाले हैं तो आप क्या कीजिए, किसी को बोलिए अपना अकाउंट नंबर उनको लिखा दीजिए। अपना अकाउंट नंबर लिखा करके उनसे पैसा इसमें डलवा लीजिए। 10 रुपये, 12 रुपये जो भी हो, 20 रुपये, 100 रुपये जितना डालना है यहाँ पे डलवा दीजिए। या यदि आपने बैंक में अकाउंट ओपन करने के समय में पैसा डिपॉजिट किया, इसमें जितना रुपये आपने डिपॉजिट किया है यहाँ पे टाइप करना है। जैसे 500 रुपये आपने दिया है तो यहाँ पे 500 रुपये लिखेंगे। डेबिट लिखना है, यहाँ पर आपको डेबिट है और क्रेडिट है। यदि आपने यहाँ से पैसे निकाले हैं तो यहाँ पे डेबिट पे सेलेक्ट कीजिए। यदि आपने इसमें जमा किया है तो यहाँ पे क्रेडिट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे डेबिट पे सेलेक्ट करने के बाद आप क्या कीजिए, यहाँ पर आप यदि अकाउंट से अपना पैसा निकाले हैं तो जितना रुपये निकाले हैं यहाँ पे टाइप करेंगे। जब भी आपने अपने अकाउंट में पैसा जमा किया है जितना रुपये, यहाँ पे क्रेडिट पे क्लिक कर लेंगे। जैसे कि आपने अकाउंट ओपनिंग के समय में 500 रुपये मान लीजिए जमा किया है तो यहाँ पे क्रेडिट पे सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे 500 रुपये लिख दीजिए। यदि आपने यहाँ पर कहीं से ATM से निकाला है पैसा, ATM card से, uco bank के ATM card से, तो यहाँ पे डेबिट पे क्लिक कीजिए और जितना रुपये आपने निकाला है यहाँ पे टाइप करना होगा। या फिर आप क्या कीजिए, किसी को अपना अकाउंट नंबर दे दीजिए और उसको बोलिए कि यहाँ पर 100 रुपये या 50 रुपये या 10 रुपये जितना देना है यहाँ पे आप अपने अकाउंट में उनको बोलिए डाल देगा। यहाँ पे डाल देने के बाद जितना रुपये डालेगा यहाँ पे टाइप करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर 500 रुपये इसमें डाला है, यहाँ पे 500 रुपये क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओके पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर अकाउंट कस्टमर आईडी यहाँ पे सेलेक्ट करने के लिए आ गया, तो यहाँ पे अपना कस्टमर आईडी सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम कस्टमर आईडी सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको सेलेक्ट कर लीजिए।
अब यहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ेगा आपका यहाँ पर 16 डिजिट का आपका यूको डेबिट कार्ड नंबर, यहाँ पर डेबिट कार्ड नंबर आपको चाहिए। यहाँ पर आपके पास जो मिला है डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड, इसका नंबर टाइप कर लीजिए। यहाँ पर आपका एक्सपायरी डेट टाइप कर लीजिए। यहाँ पर कार्ड का पिन टाइप कर लीजिए, जो पिन आपने बनाया है। चलिए हम यहाँ पर इसको फिलअप कर लेते हैं और यहाँ से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमने एटीएम कार्ड का नंबर, नीचे में एक्सपायरी डेट और इसके बाद यहाँ पर कार्ड का पिन, एटीएम कार्ड का पिन टाइप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको न्यू पिन, अब यहाँ पर आपको एक एम पिन बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या कीजिए, 4 डिजिट का एम पिन बना लीजिए। नीचे में कंफर्म एम पिन कर लीजिए, फिर से आपको एम पिन कंफर्म करना होगा। यहाँ पर टी पिन है और नीचे कंफर्म टी पिन। अब टी पिन क्या है? टी पिन हो गया आपका ट्रांजैक्शन पासवर्ड, यानी कि आप जब कहीं पर किसी को, आप जब कभी पैसा सेंड करेंगे, किसी को मनी सेंड करेंगे अपने मोबाइल से, तो यहाँ पर टी पिन का ज़रूरत पड़ेगा। यहाँ पर एम पिन का मतलब हो गया आप जब मोबाइल में अपना लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर एम पिन डाल के इसमें लॉगिन करना होगा। तो ध्यान रहे कि एम पिन और टी पिन अलग अलग बनाना है। यहाँ पर एम पिन आपको 4 डिजिट का बनाना है और न्यू टी पिन आपको भी 4 डिजिट का बनाना है। तो एम पिन और टी पिन दोनों अलग अलग होना चाहिए, दोनों एक नहीं होना चाहिए। तो आप समझ गए होंगे, एम पिन मतलब हो गया आपका मोबाइल में जब लॉगिन करेंगे तो आपको एम पिन चाहिए, और टी पिन मतलब हो गया जब आप किसी को पैसा सेंड करेंगे तो यहाँ पर टी पिन का ज़रूरत पड़ेगा। ट्रांजैक्शन के लिए आप किसी को पैसा सेंड कर रहे हैं, मनी सेंड कर रहे हैं, तो यहाँ पर टी पिन का ज़रूरत पड़ेगा। चलिए हम यहाँ पर एम पिन बना लेते हैं, 4 डिजिट का एम पिन। अब यहाँ पर देखिए हमने ऊपर में एम पिन 4 अक्षर का बना लिया है, नीचे भी एम पिन 4 अक्षर का बना दिया है और उसके बाद टी पिन अलग बनाया है, एम पिन और टी पिन अलग अलग बना लिया है। यहाँ पर टाइप करने के बाद यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए आप क्या your M PIN has been update successfully and your registration is complete. यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर लॉगिन करके इसमें आप आराम से कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब हम इसमें लॉगिन करके क्या क्या कर सकते हैं इसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे, तो अगला वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, जिस पर हम बताएंगे कि आपका UCO mBanking में क्या क्या कर सकते हैं। यहाँ पर टोटल डिटेल में बताने वाले हैं। यहाँ पर मैसेज भी आपके मोबाइल में आ जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा दिया है कि uco bank का मोबाइल बैंकिंग को कैसे हम घर बैठे एक्टिवेट करते हैं, इसे रजिस्ट्रेशन करते हैं। आपके मन में कोई सवाल है, कोई प्रश्न है तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिए। आपके कमेंट का जवाब देने की कोशिश हम ज़रूर करेंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Bye, take care.